हाय एवरीवन, तो आज हम true Engineer की इस वीडियो के अंदर पढ़ने वाले हैं डेटाबेस के अंदर इंटरफेसेस, डेटाबेस इंटरफेसेस क्या होता है इसके बारे में डिटेलिंग में समझते हैं। So first of all database interface क्या होता है उसके बारे में समझते हैं। देखो यार, हम लोगों ने ये देखा था अभी पिछले वीडियो के अंदर कि डेटाबेस के अंदर अगर हमने कुछ भी हमें ऑपरेशंस करने हैं तो हमें लैंग्वेजेस आनी चाहिए, हमें कमांड्स आनी चाहिए, ठीक है। हमें क्रिएट की कमांड आनी चाहिए, इंसर्ट की आनी चाहिए, अपडेट्स की आनी चाहिए, डिलीट की आनी चाहिए एंड ट्रंकेट, ट्रंकेट, बहुत बहुत सारी चीज़ें देखी थी हमने। ओके, अब ऐसा सिनेरियो भी तो होगा, एक ऐसा थर्ड पार्टी टूल होगा, थर्ड पार्टी टूल्स होंगे जिसकी हेल्प से हम क्या करेंगे, एंट्री फिल कर सकते हैं, यस, विदाउट एनी कमांड्स, ठीक है। सो इंटरफेस हमें वो चीज़ें प्रोवाइड करवाता है। तो इंटरफेसेस हमारा मेन काम यही है कि विदाउट एनी कमांड्स यूज़र क्या कर सकता है, डायरेक्टली उसको एक थर्ड पार्टी टूल दे दो जिसकी हेल्प से वो डायरेक्टली क्या कर सके, ईजिली कमांड्स के थ्रू डेटाबेस में एंट्री फिल कर सके, ठीक है, विदाउट एनी कमांड, सॉरी। तो ये काम हो रहा होता है इंटरफेसेस की हेल्प से। तो लाइक इंटरफेसेस की हेल्प से हम डेटा की एंट्री कर सकते हैं, है ना, इस डायग्राम के हिसाब से बताया गया। एंड यहाँ पे हमें बहुत सारे बार्स मिलते हैं, है ना। अगर आप लोग एसक्यूएल वगैरह चलाओगे तो हम डेटा के अंदर खुद से क्रिएट टेबल भी खुद से बना सकते हैं विदाउट एनी कमांड। कमांड के थ्रू तो बना ही सकते हैं, बिल्कुल ठीक है, बट हम ग्राफिकल यूजर इंटरफेस और you can say हम थर्ड पार्टी टूल्स का यूज़ करके, लाइक एसक्यूएल जो टूल हमें माइक्रोसॉफ्ट एसक्यूएल टूल मिलता है एंड बहुत सारे टूल्स और मिलते हैं, तो हम उन सारे टूल्स की हेल्प से क्या कर सकते हैं, हम वो काम आसान कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मुझे टेबल क्रिएट करनी है तो मैं क्रिएट टेबल की कमांड ना लिख के मैं क्लिक करूँगा, न्यू टेबल क्रिएट हो जाएगी, इतना सिंपल, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप लोग विंडो में आ, सिंपल से बात बताता हूँ कि आपको क्या करनी है, फाइल क्रिएट, फोल्डर क्रिएट करना है, तो आप M K D I R command लिखते हो, बट उसकी जगह अगर हम directly file create folder create करें तो राइट क्लिक करके न्यू फोल्डर का ऑप्शन आता है, हम डायरेक्टली न्यू फोल्डर क्रिएट कर सकते हैं। तो ये जो चीज़ हुई एम के डी आई आर, ये हम कमांड के थ्रू कर सकते हैं। एंड अगर हम डायरेक्टली ग्राफिक्स या ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस के थ्रू करें तो वो जी यू आई कहलाता है, जिसके हेल्प से हम डायरेक्टली न्यू फोल्डर वाले बटन पे क्लिक करके, ठीक है, उसमें हम न्यू फोल्डर्स क्रिएट कर सकते हैं। क्या बात समझ में आ रही है? तो फोल्डर की स्पेलिंग पहले सही करते हैं एंड यहाँ पे स्पेस देते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से काम हो रहा होता है। तो I think बात समझ में आ चुकी है। तो इंटरफेसेस क्या है भाई? इंटरफेसेस एक आपको ऐसा काम प्रोवाइड करवाता है, एक ईजी काम प्रोवाइड करवाता है जिसकी हेल्प से आप डेटा के अंदर एंट्री कर सकते हो विदाउट एनी कमांड्स, ठीक है। बात समझ में आ गई। तो ये लिखा गया database interface provide a means of user applications and other system to interact with the database without using commands, ठीक है। अब आप कमांड के थ्रू भी कर सकते हो, जो अभी हमने पिछले वीडियो के अंदर पढ़ी थी, वो सी एल आई के अंदर आता है, जिसके अंदर हमें एसक्यूएल की कमांड लिखनी पड़ती है, D D L, D M L, ये सारी लैंग्वेजेस का यूज़ करना पड़ता है। बट हम बात करें without command, so means graphical user interface की बात करें तो यहाँ पे हमें कमांड लिखने की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। हम बस माउस के क्लिक से लेके ईजिली जो भी हमें क्रिएट करना है टेबल, तो यहाँ का टेबल का एक ऑप्शन होगा, हम यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे, न्यू टेबल क्रिएट हो जाएगी। एंड टेबल का नाम जो भी डालना है आप डायरेक्टली वो टेबल का नाम डाल सकते हो। मेरे को डेटाबेस के अंदर कोई नई, मतलब टेबल के अंदर नई एंट्री फिल करनी है तो मैं यहाँ राइट क्लिक करके नई एंट्री फिल कर सकता हूँ। तो इस तरीके से सारा काम हो रहा होता है। ध्यान से देखो, create new query, delete new query, ये सब बटन्स हैं। इनमें अगर आप क्लिक करोगे तो एक खाली ब्लॉक आपको मिल जाएगा अकॉर्डिंग टू द स्कीमा. आप वहाँ पे डेटा फिल करो एंड देन एंट्री हो जाएगी। So without any command you can easily do this task as well. तो ये काम होता है इंटरफेसेस के थ्रू। क्या बात समझ में आ रही है? हाँ भैया समझ में आ रही है। तो हमारे पास अब दो चॉइसेस हैं, क्या या तो हम डायरेक्टली कमांड के थ्रू सारा काम कर लें, डेटाबेस के साथ इंटरेक्ट कर लें, डेटा के अंदर सारी क्वेरीज परफॉर्म कर लें। दूसरी चीज़ है हम विदाउट कमांड भी काम कर लें with the help of graphics. ठीक है, ग्राफिक्स मीन्स बटन के क्लिक करने से हमारा सारा काम हो जाए एंड हम उसके अंदर डायरेक्टली एंट्री फिल करें। तो विदाउट कमांड्स और विद कमांड दोनों चीज़ें पॉसिबल है। ठीक है, तो वही चीज़ है भाई इंटरफेसेस। अब एक इंटरफेस है कमांड लाइन इंटरफेस, बिल्कुल ठीक है, समझा दिया भैया ने, बहुत ही बढ़िया। अब इसके कुछ पॉइंट्स हैं वो भी देख लेते हैं। So the command line interface allow user to interact with database entering commands. तो यहाँ पे हमें क्या ज़रूरत है, कमांड डालने की ज़रूरत है। ठीक है, जैसे अगर मेरे को क्रिएट करना है फोल्डर तो हम क्या लिखेंगे, M K D I R make directory. ठीक है, वो कमांड लिखनी पड़ेगी, जिसकी हेल्प से क्या होगा, directly into the command line terminal. तो हमें कमांड लिख के वो सारा हम फिर इंटरेक्ट कर सकते हैं डीबी के साथ। ठीक है, user can execute SQL queries. तो यूज़र एसक्यूएल क्वेरीज को एग्जीक्यूट करेगा फॉर कमांड लाइन इंटरफेसेस की अगर बात करी जाए, like D D L language, D M L language and other commands by typing them manually. तो उसको खुद से टाइप करना पड़ेगा कमांड्स एंड देन जो भी उसको ऑपरेशन करने हैं डेटाबेस के अंदर तो वो सारा ऑपरेशन वो कर सकता है। ठीक है, नेक्स्ट चीज़ है C L I interfaces are typically used by the database administrators. तो जो काम कर रहे होते हैं ना, अब मैंने आपको स्टार्टिंग बता दी था डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर पढ़ाते हुए, और you can say data D B A जब मैं वीडियो पढ़ा रहा था आपको, तो वहाँ पे मैंने आपको बताया था कि डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर एक बंदा भी हो सकता है और ग्रुप ऑफ पर्सन हो सकते हैं, टीम हो सकती है। तो वो हमेशा आप अगर देखोगे तो वो क्या करेगी, सी एल आई का ही यूज़ करेगी, क्योंकि ऐसा बहुत ज़्यादा सिंपल वे नहीं होता। कोई भी अगर आपको कमांड लिखनी है तो है ना, बेस्ट प्रैक्टिस यही है, किसी भी चीज़ अगर डेटाबेस के साथ इंटरेक्ट करना है तो बेस्ट प्रैक्टिस क्या है, कमांड के थ्रू की जाए। ठीक है, ग्राफिक्स के थ्रू नहीं की जाए, क्योंकि बहुत सारे कॉम्प्लेक्स सिनेरियोज होते हैं वहाँ पे ग्राफिक्स वाला काम अटक जाता है, वहाँ पे क्या काम आता है, कमांड्स का। So with the help of commands easily interact किया जा सकता है। और जो डेवलपर्स होते हैं, जो आपको अगर इंटरव्यू में पूछेगा, कोई ग्राफिक के थ्रू नहीं पूछेगा, आपसे कमांड पूछ जाएंगी। तो दैट्स वाई आपको एसक्यूएल क्वेरीज पता होनी चाहिए, सो दैट कि आप डीबी के साथ इंटरेक्ट कर सको, डेटाबेस के साथ इंटरेक्ट कर सको। बात समझ में आ रही है? यस भैया। तो C L I interface are typically used by database administrators and develops for administrative task and trouble shootings. तो ये लाइन भी सिंपल है एंड इंपॉर्टेंट थी, इसीलिए अच्छे से डिटेलिंग में समझा दी गई। नेक्स्ट चीज़ है which is called G U I, जो आज हम पढ़ा रहे हैं इंटरफेसेस में। जी यू आई इंपॉर्टेंट हो जाता है और ईजी हो जाता है फॉर बिगनर्स।
अगर डेटा के अंदर हमें देखना है कि टेबल कैसे क्रिएट हो रही है तो ये सब टेबल्स हैं, ठीक है, ये सब टेबल्स हैं, actor table, address table, category, city, country, ये सब टेबल्स हैं। राइट क्लिक करो, टेबल क्रिएट करो, ऐसे ईजिली, है ना, क्लिक के थ्रू। तो कमांड नहीं डालनी पड़ेगी। तो ग्राफिक यूज़र इंटरफेस और you can say G U I, a graphical user interface provide a visual interface. तो यहाँ पे हमें विजुअल्स दिखते हैं, हमें आइकन्स दिखते हैं, हम उसकी हेल्प से क्या कर रहे होते हैं, इंटरेक्ट कर लेते हैं। So for interacting with the database using graphical elements like menu, buttons and the forms. Clear है? तो हमें यहाँ पे कोई भी कमांड लिखने की ज़रूरत नहीं है। हमें टेबल क्रिएट करनी है तो हम क्रिएट टेबल कमांड नहीं लगेंगे, हम डायरेक्टली राइट क्लिक करके टेबल को क्रिएट कर लेंगे। जो भी चीज़ें होंगी वो सब चीज़ें हम डायरेक्टली ग्राफिक्स को देख के, मेन्यूज़ को देख के सीख लेंगे। जस्ट लाइक अगर मेरे को टेबल क्रिएट करनी है तो मैं यहाँ पे राइट क्लिक करूँगा, टेबल में न्यू टेबल क्रिएट करके क्रिएट कर दूंगा टेबल्स को। एंट्री क्रिएट करनी है, मैं यहाँ पे एंट्री क्रिएट कर दूंगा। तो इतना सिंपल हो जाता है with the help of graphics, ठीक है, clear. User can perform database operations such as query data कर सकता है, डेटा के अंदर मैनिपुलेशन मतलब डेटा चेंज कर सकता है, मैनिपुलेट कर सकता है, and administrative task using mouse click and the keyboard inputs, ठीक है। तो ये काम ईजिली वो कर सकता है डेटाबेस के अंदर, ठीक है भाई, बहुत ही बढ़िया। G U I interface are commonly used by database administrator. तो डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर भी यूज़ कर रहे होते हैं, ऐसा नहीं कि नहीं कर रहे होते हैं, बट क्यों कर रहे होते हैं, क्योंकि काम आसान हो जाए। यहाँ से कमांड लिखने में हो सकता है थोड़ा मिस्टेक हो जाए उस केस में, तो वो जी यू आई का यूज़ कर रहे होते हैं। एट the end देखा जाए दोनों इंटरफेसेस बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाते हैं, ठीक है। A P I application programming interfaces भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है फॉर डेवलपमेंट पर्पस। बट अगर बात करी जाए सी एल आई का अलग यूज़ है, जी यू आई का अलग यूज़ है। कहीं पे जी यू आई काम नहीं कर पाता तो वहाँ पे सी एल आई का काम लिया जाता है, एडमिनिस्ट्रेटर इन्हीं का काम ले रहे होते हैं, डेटाबेस जो हैंडल कर रहे होते हैं। एंड जहाँ पे सी एल आई का लगता है कि यार ये ज़्यादा टफ हो जाएगी कमांड, तो उस केस में ग्राफिक के थ्रू अगर हो रही होती हैं चीज़ें तो ग्राफिकल के थ्रू की जाती है। सो, यहाँ पे डेटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर्स जी यू आई का भी यूज़ कर रहे होते हैं, सी एल आई का भी कर रहे होते हैं, depend on the situations. So developers and the end user, main important बात यहाँ पे एंड यूज़र जो काम कर रहा होगा वो सिर्फ और सिर्फ जी यू आई से कर रहा होगा, एंड यूज़र, ठीक है। Who पर prefer a more intuitive and user friendly interaction experience. तो जी यू आई समझ गए, यस भैया। और यूज़र एंड यूज़र फाइनल जो हम यूज़ कर रहे होते हैं ना, हम डायरेक्टली जी यू आई के हेल्प से कर रहे होते हैं। अगर हमें खुद कमांड लिखनी होगी तो कितना मुश्किल हो जाएगा, बहुत मुश्किल हो जाएगा। जैसे यूट्यूब चलाने के लिए क्या आपको डेटाबेस पता होना चाहिए क्या? नहीं, आप यूट्यूब में अपनी खुद की प्रोफाइल बना सकते हो, खुद का नाम डाल सकते हो। किसकी हेल्प से? ग्राफिक्स, विजुअल्स की हेल्प से। आपको कमांड की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आप सब एंड यूज़र्स हो, ठीक है। और कमांड की ज़रूरत किसको होगी? जो डेटाबेस संभाल रहा होगा, ठीक है। सो इसीलिए सी एल आई के अंदर एंड यूज़र की बात की नहीं गई है, क्योंकि वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ डेवलपर टीम और डेटाबेस मैनेजमेंट टीम या फिर जो डेटाबेस संभाल रही है उनको रिक्वायरमेंट ज़्यादा पड़ती है सी एल आई की। तो I think बात समझ में आ गई C L I and G U I के बारे में डिटेलिंग है। एक और चीज़ पढ़ोगे which is called A P I.
और you can say application programming interface, तो ये भी एक तरीके का इंटरफेस ही है। यस, क्यों यूज़ किया जाता है? मोस्टली सॉफ्टवेयर एप्लीकेशंस में यूज़ किया जाता है। क्यों? डेटाबेस के साथ कम्युनिकेशन करना, बिल्कुल सही बात है। And application programming interface, interface है ये भी एक तरीके का, अलाउ सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन, ये देखो मैंने बताया था software application to communicate and interact with database programmatically. तो यहाँ पे कोई मैनुअल काम नहीं है, यहाँ पे जो होगा एपीआई किसके लिए यूज़ की जाती है? प्रोग्रामिंग बेस्ड पे, है ना। सॉफ्टवेयर बन रहा है अपना फाइनल, यस, तो डेटाबेस खुद ब खुद स्टोर हो जाएगा, डेटा डेटा खुद ब खुद स्टोर हो जाएगा डेटाबेस के अंदर। यहाँ पे एक एक करके मैनुअल नहीं होगा, मैनुअल मीन्स एक एक करके एंट्री फिल नहीं होगी। हम यहाँ पे राइट क्लिक कर रहे हैं एंट्री फिल हो रही, नहीं, आप लोगों ने एप्लीकेशन देखा होगा खुद ब खुद डेटा स्टोर कर लेता है, ठीक है। तो वो एपीआईज का यूज़ कर रहे होते हैं। APIs provide a set of functions, method और protocol that developers can use to access and manipulate the data, है ना, database data and perform the operation such as CRUD operations. You can say create, read, update and delete. तो क्रड का फुल फॉर्म यही है। तो वो डायरेक्टली क्रड ऑपरेशन का यूज़ करके डेटाबेस के अंदर डेटा सेट कर सकते हैं, डेटा के अंदर एंट्री कर सकते हैं। यहाँ पे कोई भी मैनुअल डेटा नहीं है, यहाँ पे directly with the help of software applications data आ रहा होता है, ठीक है। मान लो एक मैंने सॉफ्टवेयर बनाया True Engineer का, यहाँ पे जो भी बंदा लॉगिन करेगा, साइन अप करेगा, तो उसकी डेटा की एंट्री जाएगी एंड मेरे डेटाबेस के अंदर उसको एंट्री सेव हो जाएगी, ठीक है। तो ये काम हो रहा होता है यहाँ पे। अब मैं एक एक करके खुद से एंट्री क्रिएट नहीं करूँगा, जो भी यूज़र आएगा वो अपना लॉगिन डालेगा, यस, पासवर्ड डालेगा एंड नीचे आएगा साइन अप वाला या लॉगिन वाला बटन। तो अगर पहले से एंट्री है तो डायरेक्ट लॉगिन करेगा। वो लॉगिन सारी चीज़ें कहाँ से चेक होंगी? डेटाबेस से, क्या यार उसका वही बंदा है कि नहीं। अगर आकाश है तो क्या आकाश और पासवर्ड मैच हो रहा है कि नहीं। अगर मैच होता है तो लॉगिन सक्सेसफुल कराओ, मैच नहीं होता है तो बोल दो कि भाई तुमने डेटा गलत डाला है, या तो आईडी गलत डाली या तो पासवर्ड गलत डाला है। तो इस तरीके से फिर आप फॉरगेट पासवर्ड का ऑप्शन डाल दो, साइन अप का बटन डाल दो अगर आप पहली बार लॉगिन कर, मतलब पहली बार True Engineer की वेबसाइट यूज़ कर रहे हो तो। तो इस तरीके से काम हो रहा होता है। तो ये जो काम है सॉफ्टवेयर एप्लीकेशंस का, डायरेक्टली डेटाबेस के साथ इंटरेक्ट करना, वो एपीआईज के थ्रू ईजिली हो जाता है, ठीक है। Yes, APIs are commonly used for by used by the developer to integrate database functionality. तो क्यों यूज़ की, किस लिए यूज़ किया जाता है भाई, कौन यूज़ कर रहा होता है? डेवलपर यूज़ कर रहा होता है। किस लिए यूज़ किया जाता है? डेटाबेस के साथ इंटरेक्ट करने के लिए। Into the custom applications, web services and other software systems. क्या ये लाइन भी समझ में आ रही है? हाँ भैया समझ में आ रही है। बहुत सिंपल लग रहा है। यस, तो इतना ही सिंपल है भाई, ये इतना ही सिंपल है, ठीक है। अब ये आप कैसे सीखोगे एपीआईज का काम कर करके, धीरे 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 धीरे, मतलब आप प्रोजेक्ट्स बनाओगे, आप चीज़ें सीखोगे किस तरीके से एप्लीकेशंस के अंदर आप डेटा को, डेटाबेस को अटैच कर सकते हो, मर्ज कर सकते हो, इंटीग्रेट कर सकते हो। तो ठीक है, अगर आप फुल स्टैक प्रोजेक्ट बनाओगे जिसमें फ्रंट एंड तो है ही है ही, साथ में बैक एंड है ही है ही एंड डेटाबेस भी है, तो उस एप्लीकेशन में आप देखोगे कि किस तरीके से काम हो रहे होते हैं, जो मैंने आपको जस्ट बताया। अगर कोई बंदा वेब डेवलपमेंट वगैरह कर रहा है तो उसको एक ब्रीफ आइडिया लग जाएगा कि एपीआईज का काम कैसे हो रहा होता है। तो ये भी एक तरीके का क्या इंटरफेस है। सो आज हमने डेटाबेस इंटरफेसेस के बारे में एक ब्रीफ आइडिया देख लिया, जिसके अंदर आप C L I and G U I तो पक्के से बताना, पेपर के अंदर आपको ये पूछा जा रहा है तो।
एंड बाकी एपीआईज भी आप बता सकते हो, कोई गलत नहीं बैठेगा। सो, मैंने आपको एक ब्रीफ आइडिया दे दिया ओवरऑल। तो आज के लिए इतना रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। बाय।